दोस्तों अगर आप एक अच्छी बॉडी बनाना चाहते हैं तो पुल अप्स करना बहुत ज़ादा जरूरी है पुल अप्स एक ऐसी एक्सेसाइज है जो एक साथ हमारी बहुत सारी मसल्स को ट्रेन करती है और हमें एक V-Taper एक चोड़ा शरीर बनाने में हेल्प करती है लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो पुल अप्स नहीं कर पाते हैं वो एक भी पुल अप्स नहीं कर पाते हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है आज के इस वीडियो में आपको चार ऐसे तरीके बताऊंगा जिसको आप अपने घर पे आजमा सकते हैं और इसके बाद आप बहुत ही आसानी से पुल अप्स कर पाऊगे आते हैं अपने सबसे पहले तरीके पे आप सभी को पता है जब हम पुल अप्स करते हैं तो हम किसी बार को या अपने घर में किसी दिवाल को पकड़ के पुल अप्स करते हैं और इस exercise को perform करना है उसके बाद 30 second का rest लेना है उसके बाद फिर से 20 second तक आपको इस exercise को perform करना है ऐसे ही करके आपको 3 sets लगाने है 20-20 second के इस posture को perform करने से होता क्या है जो हमारी traps का lower part है वो train होता है और वो strong हो जाता है जो हमें pull ups करने में help करता है आते हैं अपने दूसरे तरीके पर जो की बहुत अच्छा तरीका है अगर आप pull ups करना चाहते हैं इस तरीके में क्या करना होता है आपको कुछ इस तरीके का posture perform करना होता है जो आप इस समय देख रहे हो यह gym में किया जा रहा है इसी को आपको घर में कैसे perform करना है आपको अप तीरे तीरे और कुछी दिन में आप बहुत ही असानी से pull-ups कर पाओगे तो अगर आप एक भी pull-ups नहीं कर पाते हैं तो ये तरीका ज़रूर अपनाना अपने घर में आप बहुत ही जल्दी pull-ups करने लग जाओगे इस exercise के आपको 3 sets लगाने हैं और 12 repetition के आते हैं अपने तीसरे तरीके पे जो की बहुत ज़्यादा जरूरी है जब भी हम pull-ups करते हैं तो हम पहले उपर जाते हैं और उसके बाद हम नीचे आते हैं नीचे आने में भी हमारी muscles का use होता है तो आपको करना क्या है आपको किसी उची चीज पे खड़े हो जाना है और एक बार में आपको बार के या दिवाल के एकदम उपर चले जाना है और फिर अपने body को hold करना है और धीरे धीरे आपको नीचे आना है ये posture perform करने से आपका जो नीचे आते से में जो muscles use होती है वो धीरे धीरे strong हो जाएंगी उसके बाद आप बहुत ही आसानी से pull up कर पाओगे उसके बाद आते हैं चौते तरीके पे जो की बहुत जरूरी है अगर आप लोग पूलप्स करना सीखना चाहते हो इसके लिए देखे आपको क्या करना है आप किसी दो टेबल या दो कुरसियों के बीच में किसी एक डंडे को रखके आप लोग कुछ इस तरीके का posture perform कर सकते हो इस posture से भी हमारी back बहुत ज़्यादा strong होती है और ये हमें हमारे pull-ups करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है तो दोस्तों ये सारे तरीके आप अपना सकते हैं अपने घर में किसी भी जिम जाने की ज़रूरत नहीं अपने घर पे ही आप ये तरीके अपना के और बहुत जल्दी कुछ ही दिनों में आप एक perfect तरीके का pull-up आप लोग करने लगोगे तो ये था आज का वीडियो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करिएगा एक अच्छा सा comment करिएगा हमारे वीडियो में और इसी तरह के वीडियो देखिने के लिए हमारे चैनल को subscribe करिएगा